नमस्कार आप देखना सुरू कर चुके हैं सबसे तेज नियूज कस्मीर घाटी में केंदर सरकार द्वारा सो अतरिक्त कमपनियों को तैनात किये जाने के फैसले के बाद एक और फैसला सामने आया है इसके तहट स्रीन नगर सहीत मद्द कश्मीर में कई जगों पर सुरच्छा व्यवस्था के लिए तैनात CRPF को हटा कर अब PSF को तैनात किया जाएगा जी हाँ ये बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं सबसे तेज न्यूस दे रहा है उल्वामा हमले के बाद ये बड़ी कारवाई हुई है जम्मू कश्मीर में जोर्नल पुलिस हेटकॉर्टर की ओर से जारी आदेश में कहा गया है कि कानून व्यवस्था को मजबूत करने के लिए वर्तमान में तैनात CRPF की जगव ब्यस्थ तथा ITBP को तैनात किया जा रहा है ये सभी स्टेटिक गार्ड ड्यूटी का काम सम्हालेंगी आदेश के अनुसार स्रीनगर में GPO, PDP दफ्तर, CID, Banquet Hall, बाबधर्मदास मंदिर, सोमियार मंदिर, हबबाक दल, क्रॉस संगरी, कारगो स्रीनगर, हाई कोट कॉम्पलेक्स, बढशा, फ्लैट्स, हनुमान मंदिर, नीलम सिनेमा, एजी दफ्तर, PPS शिवपोवा, पेमिना कोट कॉम्पलेक्स में BSF की तैनाती होगी, बढ़गाम में Old JIC कार्याले में भी CRPF की जगा BSF को तैनात किया जाएगा, ये पूरा तैनाती 14 साल बाद BSF की तैनाती होगी, सीनगर में 14 साल बाद BSF को तैनात किया जाएगा, आतंकवात के दौर में BSF कानून प्रेंद्र ने CRPF को लगा दिया था, 2016 की हिंसा के बाद BSF को अस्थाई तोर पर लगाया गया था, लेकिन तुरंत ही इसे हटा लिया गया था, CRPF से अधिक संख्या सक्थ है, फोर्स, BSF, BSF को एक अधिक सक्थ फोर्स माना जाता है, CRPF की तुल्ना में यह माना जाता है कि BSF अधिक प्रसिचित को फोर्स है, साथ ही उसे हर इस्तिती से निपटने की ट्रेंग है, जम्मू कश्मीर में तैनात हो गई है BSF, तो आने मारे देखने दिनों में क्या आतंकवाद में कमी होती है, इसे देखना जरूरी होगा.